Welcome to M.L.Tutorial. आज के lecture का टॉपिक है innovation theory of entrepreneurship. इस video को पूरा देखिए क्योंकि video के एंड में आपको इस theory के एक समरी मिलेगी जिससे कि आपको ये theory इजीली याद हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Innovation theory of entrepreneurship ये theory जोसेफ शम्पीटर ने दी थी। शम्पीटर बिलीव करते थे कि एक एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेस में innovation करके प्रॉफिट कमा सकता है। इसका ये मतलब है कि उन्हें विश्वास था कि एंटरप्रेन्योर प्रॉफिट कमा सकता है अगर वो हर काम इनोवेटिव तरीके से करे। बट innovation करने से पहले innovation का मतलब पता होना चाहिए। According to Schumpeter, innovation involves development of new technology. इसका मतलब है कि एक एंटरप्रेन्योर को ट्रेडिशनल मेथड पे डिपेंड ना रहते हुए नए नए टेक्नोलॉजी को डेवलप करना चाहिए। नेक्स्ट है introduction of new product. Customer के नीड्स के अकॉर्डिंग मार्केट में नए नए प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करना चाहिए। Creation of new form of organisation structure. इसका मतलब है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के नए नए फॉर्म को क्रिएट करना चाहिए। नेक्स्ट है development of new source of raw material. इसका मतलब है रॉ मटेरियल के नए नए सोर्स को डेवलप करना चाहिए। नेक्स्ट है एंट्री इन न्यू मार्केट। एक नए मार्केट में एंट्री करना चाहिए जहाँ पे दूसरे फर्म ने अभी तक एंट्री ना की हो, जिससे कि एक एंटरप्रेन्योर को मोनोपोली मिल सके। Innovation theory के अकॉर्डिंग एक एंटरप्रेन्योर का मेन फंक्शन होता है कि वो अपने बिजनेस में innovation इंट्रोड्यूस करे और उससे प्रॉफिट कमाए। शम्पीटर के अकॉर्डिंग एंटरप्रेन्योर तभी प्रॉफिट कमाता है जब उसका innovation सक्सेसफुल होता है। Innovation तभी सक्सेसफुल माना जाता है जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस होता है या प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ती है। अगर एंटरप्रेन्योर ने जो भी innovation किया है उससे अगर उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन डिक्रीज़ हो रहा है या उसके प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज़ हो रही है तो एंटरप्रेन्योर प्रॉफिट कमाएगा और उसका innovation सक्सेसफुल माना जाएगा। इस theory में innovation को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट कैटेगरी में ऐसे इनोवेशंस आते हैं जिनसे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस होता है, जैसे कि नए टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करना, नए मेथड से प्रोडक्शन करना, नए मशीनरी को इंट्रोड्यूस करना एक्सेट्रा। सेकंड कैटेगरी में ऐसे इनोवेशंस आते हैं जिनसे प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज होती है, जैसे कि नए नए प्रोडक्ट बनाना, अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को नया लुक देना, नए मार्केट में एंट्री करना एक्सेट्रा।
चलिए लास्ट में इस theory की एक समरी देख लेते हैं, जिससे कि आपको ये theory इजीली याद हो जाएगी। आपको इस theory में सिर्फ इतना याद रखना है कि ये theory जोसेफ शम्पीटर ने दी थी। उनका कहना था प्रॉफिट कमाने के लिए innovation ज़रूरी है। इस theory में एंटरप्रेन्योर के इनोवेटिव फीचर पे ज़्यादा जोर दिया गया है, इसलिए इस theory को innovation theory of entrepreneurship कहते हैं। तो ये था आज का lecture. अगर आपको lecture पसंद आया, अगर आज आपने कुछ नया सीखा, तो प्लीज़ मेरे video को like और शेयर कीजिए और मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए video में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.